hello dosto, स्वागत है आप सबका मेरे इस नई video पर। आज की video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग अपना खुद का Visitor Visa कैसे Apply कर सकते हैं बिना किसी agent की help से। जहां पे लोग बहुत सारे पैसे देते हैं agent को उनका Visitor Visa Apply करने के लिए, वहीं पे आज मैं आपको सिखाऊंगा कि फॉर्म्स वगैरह कैसे भरते हैं, कितनी कॉस्ट आती है इसको Apply करने में एंड कौन कौन से Documents लगते हैं। सो Documents के ऊपर मैंने ऑलरेडी पहले ही एक video बना चुकी है, बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड में वो video है। जो लोग स्पॉन्सर करते हैं उनको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए एंड जो लोग स्पॉन्सर हो रहे हैं उनको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, कितना पैसा बैंक Account में शो करना है। सो ये सारे डिटेल मैंने उस video में ऑलरेडी डाली हुई है। अगर आप वो video मेरी देखना चाहते हैं सो यहाँ ऊपर राइट साइड पर मैंने एक लिंक दे दिया, उस पर क्लिक करके आप वो video देख सकते हैं एंड उस video से आपको Documents की जो है वो सारी जानकारी मिल जाएगी। आज की video में मैं वो सारे स्टेप्स कवर करूंगा जो आपको ऑनलाइन Apply करने में हेल्प करेंगे। तो अब बिना किसी देरी से मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे Apply करते हैं। So let's get into the computer screen, let's go. So guys, आप लोगों ने अपने लैपटॉप या फ़ोन पर कोई भी ब्राउज़र खोल लेना, फिर आपने यहाँ पे टाइप करना है Canada Visit Visa. सो इसको टाइप करने के बाद आपको ये ऐसा ऑप्शन आएगा विजिट वीज विजिट कनाडा का, आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। एंड सेलेक्ट करने के बाद कुछ ऐसा आईआरसीसी की वेबसाइट ये खुल जाती है जहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए होते हैं, स्टे इन कनाडा लॉन्गर, आप किसी भी चीज़ का यहाँ पे Apply कर सकते हो। यहाँ सबसे पहला ही लिंक दिया होता है Apply for a visit visitor visa. So इसको क्लिक करने के बाद ये आपको नए section में ले जाता है जहाँ पे आप लोग जो है वो Visitor Visa को Apply कर सकते हो। सो, इसके अंदर इसने बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं, जैसे प्रोसेसिंग टाइम कितना लग रहा है। सो यहाँ पे आप क्लिक करके प्रोसेसिंग टाइम वगैरह भी चेक कर लोगे कि आपकी वीज़ा फाइल को कितना टाइम लगेगा। फिर अगर आपके ने बायोमेट्रिक्स दिए हैं या नहीं दिए सो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। फिर उसके बाद यहाँ पे सेक्शंस दिए हैं कि आप लोगों ने कैसे Apply करना है। सबसे पहला section who needs a visitor visa, visitor visa किसको चाहिए, then who can Apply, कौन Apply कर सकता है। सो ये सारी चीज़ें अगर आप देखना चाहते हो कि आप वैलिड हो Apply करने के लिए तो आप जाके इन लिंक्स पे क्लिक करके देख सकते हो। अब जैसे कि हमने Apply करना है सो यहाँ पे हम सबसे पहले क्लिक करेंगे How To Apply में। अब How To Apply में ये सबसे पहले जो है आपसे क्वेश्चन पूछता है कि why are you applying for a visitor visa, आप लोग क्यों Apply कर रहे हो, क्या आप लोग टूरिस्ट वीज़ा पे घूमने जाना चाहते हो इसलिए Apply कर रहे हो, या फिर आप बिजनेस पर्पसेस के लिए जाना चाहते हो, या फिर आप लोग जो है अपने स्पाउस या पार्टनर जो कि कनाडा में परमानेंट रेजिडेंस है उसको मिलने जाना चाहते हो, या फिर आप लोग अपनी फैमिली को मिलना चाहना चाहते हो। अब फैमिली में आप अपने ब्रदर सिस्टर्स को मिलने आ सकते हो, अपने पेरेंट्स को मिलने आ सकते हो। तो बहुत सारी कैटेगरीज फैमिली विजिट में आ जाती है, या फिर आप किसी कंपैशनेट रीजंस पर यहाँ पे आना चाहते हो। एंड अगर आपके पास कोई प्रॉपर रीजन नहीं है so none of the above कर दो। But most of the time जो है वो फैमिली विजिट पे लोग आते हैं, सो हम इसको लेके ही आगे चलते हैं। सो फैमिली विजिट पे आप लोगों ने क्लिक करना है।
उसके बाद जो है यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन आपको पूछ लेता है कि what is your family member status in Canada, जिसको आप मिलने जा रहे हो कनाडा में उसका स्टेटस क्या है, क्या वो कैनेडियन सिटीजन है, टेम्परेरी रेजिडेंस में आपका इंटरनेशनल स्टूडेंट आ जाता है या फिर आपका वर्क परमिट आ जाता है। तो अगर वो इन दोनों में से किसी भी कैटेगरीज में है जिसे आप मिलने जा रहे हो सो आप इसे क्लिक करोगे, या फिर अगर वो जो बंदा है वो कैनेडियन परमानेंट रेजिडेंस है सो आप इसे क्लिक करोगे। सो दोनों में से आप किसी को भी क्लिक कर सकते हो। वैसे most of the time visitor visa पे जो है वो लोग टेम्परेरी रेजिडेंस पर बुला लेते हैं, सो हम इसको एज अ गेस्ट लेकर चलते हैं आगे। सो ये दोनों करने के बाद हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये आपको बता रहा है कि कौन-कौन से आपके Documents चाहिए जो आपको अप्लाई करने के लिए हेल्पफुल हैं। सो यहाँ पे आपको Documents की लिस्ट दी हुई है कौन-कौन से आपको चाहिए। सो ये जो फॉर्म है ये फॉर्म आपके लिए नहीं होता, अगर आपका लॉयर आपके बिहाफ पे आपकी फाइल सबमिट कर रहा है सो ये फॉर्म उसको भर के डालना होता है। उसके बाद फैमिली इंफॉर्मेशन फॉर्म है, ये फॉर्म आपको डाउनलोड करके इसको फिल आउट करना होता है। एंड अगर कोई चिल्ड्रन वगैरह आपके साथ है जो कि ट्रैवल कर रहा है सो उसके लिए अलग से डिटेल्स हो जाती हैं, सो वो भी आप इसके अंदर देख सकते हो। एंड उसके बाद जो है जब आप ये सारे Documents वगैरह देख लेते हो सो यहाँ पे जो है अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाता है, apply through the IRCC portal. So आप यहाँ पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो, sign in to the IRCC portal. तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ से जो है हमारे अब ऑनलाइन अप्लाई करने का जो Visitor Visa है वो प्रोसेस शुरू हो जाता है। यहाँ पे सबसे पहले get an invitation code, create an account. अगर आपके पास अकाउंट नहीं है आपको पहले अकाउंट क्रिएट करना होता है, फिर उसके बाद आपको Documents अपलोड करने होते हैं, फिर एंड में जो है वो आपको पेमेंट करनी होती है जितने भी आपके Visitor Visa की बनती है। तो ये तीनों स्टेप्स आपको कंप्लीट करने होते हैं अपने Visitor Visa Apply करने के लिए। सबसे पहला स्टेप आता है वो आता है आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अब जो लोग यहाँ पे पहली बार अप्लाई कर रहे हैं उनके पास उनका अकाउंट होगा नहीं, सो वो लोग जो है वो गेट इनवाइट कोड पे जाके अपना अकाउंट को रजिस्टर कर सकते हैं। तो अब मेरे पास ऑलरेडी अपना अकाउंट है, सो मैं आपको सीधा साइन इन करके दिखा देता हूँ कि कैसे करके ये खुलता है। लेकिन अगर आपके पास आपका अकाउंट नहीं है सो आप गेट इनवाइट कोड पे क्लिक करके एंड यहाँ पे जो है ये आप, आपका ईमेल एड्रेस मांगता है, फिर आपको अपना ईमेल एड्रेस कंफर्म करना होता है, फिर आप यहाँ पे कोड पे क्लिक करते हो आपको कोड भेजेगा एंड वो कोड आप डाल के आपकी जो है वो आईडी बन जाएगी। सो मेरी आईडी ऑलरेडी बनी हुई है, सो मैं आपको सीधा साइन इन करके दिखाता हूँ कि कैसे करके ये काम करता है एंड आगे कौन कौन से स्टेप्स आते हैं। सो उसके बाद जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करोगे सो ऐसे करके आपको टर्म्स एंड कंडीशन पूछता है, आप लोगों ने एक्सेप्ट कर देना, फिर ये आपको आपके पोर्टल पे ले आता है। तो जैसे यहाँ पे दिखाया sign in as Saurabh Kumar, so ये मुझको मेरे पोर्टल पे ले आया है। तो अब हम नीचे जाएंगे यहाँ पे, सो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन टाइप, एप्लीकेशन नंबर यहाँ आपको सब दिख जाएगा जब आप अपनी जो है वो प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए हैं स्टार्ट एन एप्लीकेशन। अब जब आपका पोर्टल वगैरह बन जाता है फिर आपको यहाँ पे आके जो है उसको दोबारा से स्टार्ट करना होता है। अब स्टार्ट एन एप्लीकेशन कौन सी, अप्लाई टू विजिट। तो यहाँ पे अप्लाई टू विजिट पे भी आ जाता है, स्टडी भी आ जाता है, वर्क इन कनाडा। सो आप कुछ भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सो हम लोगों ने अप्लाई टू, हमें Visitor Visa पे जाना, सो उसका भी ऑप्शन यहाँ पे है। सो हम लोगों ने इस पर क्लिक करना पहले वाले लिंक पे।
अब पहले वाले लिंक पे जब हम क्लिक करेंगे सो ये हमको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे पूछेगा, जैसे make sure you are eligible before you apply, कि आप लोगों ने चेक किया कि आप एलिजिबल हो। फिर उसके बाद पूछेगा कि क्या आपके पास ये जो चीज़ें हैं ये रेडी हैं, पासपोर्ट, आपका क्रेडिट कार्ड, फीस वगैरह भरने के लिए। फिर यहाँ पे जो है स्टेप्स बता रहा है कि कौन कौन से स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं इसके अंदर एंड कैसे कैसे आप जो है इसको डन करेंगे। एक्नॉलेज करने के बाद आप स्टार्ट एप्लीकेशन करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि do you want to apply for more than one person at a same time, क्या आप एक ही बंदे का अप्लाई करना चाहते हो कि दो बंदे का। तो फिलहाल हम लोग वन पर्सन लेके ही चलते हैं एज एन एग्जांपल। यहाँ पे पूछा कि do you want to apply for more than one person at a same time, so नहीं, हम एक ही बंदे का अप्लाई कर रहे हैं। सो इसके बाद हम लोगों ने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करके एंड आगे आगे करे जाना। तो उसके बाद ये पूछता है कि I want to apply for, आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हो, स्टडी परमिट के लिए, visitor temp transit visa, temporary social measure, visitor visa और स्पाउस वीज़ा, वर्क परमिट और नॉट श्योर, किस चीज़ के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। सो हम लोग Visitor Visa के लिए जो है वो अप्लाई कर रहे हैं। सो हम Visitor Visa पे क्लिक करेंगे। अब इसमें अप्लाई करने के बाद ये बहुत सारी चीज़ें आपको पूछता है एंड ये इस चीज़ का आंसर आपको बहुत ही ज़्यादा ढंग से देना है, बहुत सोच समझ के देना है, बिकॉज इस क्वेश्चन का मतलब है कि why do you need a visa, आप लोगों को वीज़ा क्यों चाहिए। एंड इसी के बिहाफ पे ही अगर आपका वीज़ा लग जाता है सो जब आप एयरपोर्ट पे पहुंचते हो सो इमिग्रेशन आपसे और भी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछ सकता है। सो आप किस चीज़ के बेस पे जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, वो रीज़न बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट होना चाहिए। अब उसमें से जो दो रीज़न आ जाते हैं वो मेन हमारे हर किसी के यही आते हैं, to visit my spouse, common law partner, dependent child, parents, guardian और tutorial who is Canadian citizen person registered under Indian Canadian Act of permanent residence of Canada. So इसमें ये बताया कि आप लोग जो है वो वहाँ पे अपने बंदे को विजिट करने जा रहे हो जो वहाँ पे परमानेंट रेजिडेंस या फिर वो कैनेडियन एक्ट के अंदर आता है, या फिर अगर आप अपने स्पाउस, कॉमन लॉ पार्टनर या चिल्ड्रन या इन सबको विजिट करने जा रहे हो जो कि कनाडा में टेम्प्ररी या टेम्प्ररी के अंदर स्टडी परमिट वाले आ जाते हैं, वर्क परमिट वाले आ जाते हैं, सच एज इंटरनेशनल स्टूडेंट और टेम्प्ररी वर्कर। सो ज़्यादातर लोगों के लिए यही होगा बिकॉज ज़्यादातर लोग अपने भाई बहन को विजिट करने जाते हैं जो वहाँ पे टेम्प्ररी होते हैं। लेकिन अगर आप किसी को विजिट करने जा रहे हो जो ऑलरेडी वहाँ पे परमानेंट रेजिडेंस है या फिर हो गया है, सो आप इस कैटेगरी को चूज़ करेंगे ऊपर वाली को, ना कि इस, इसको सिलेक्ट करने के बाद ये आपसे और क्वेश्चन पूछता है, जैसे tell us more about what you do in Canada, include dates. अब इस सेक्शन में आपको एक डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है कि आप लोग कनाडा क्यों जा रहे हो, कब तक जा रहे हो एंड कितने दिन में लौट के आओगे। वो सारी इन्फॉर्मेशन इसके अंदर होनी चाहिए प्रॉपर डिटेल। फिलहाल मैं इसके अंदर एक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन भर देता हूँ ताकि आप लोगों को एक अंदाज़ा मिल जाए कि कैसे इसको फिल आउट करना है। तो जैसे इसमें पूछा है कि tell us about what you will do in Canada, so इसमें मैं लिखूंगा कि I am going to visit my son in Canada from July to सितंबर। सो, ऐसे करके जो है आप लोगों ने एक पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है कि आप वहाँ पे क्या करने जा रहे हो एंड कहाँ एंड कब से लेके कब तक आप वहाँ पे रुकोगे। सो प्रॉपर आपके पास इन्फॉर्मेशन जो है वो होनी चाहिए। सो, ऐसे करके आप लोग इसको भरेंगे। उसके बाद ये आपसे पूछ रहा है कि when will you enter Canada. So हम लोग जैसे प्रोवाइड कर देते हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्थ में हम लोग सितंबर में ट्रैवल करेंगे एंड सेकेंड डेट को ट्रैवल करेंगे। And when you will leave Canada. So Canada कब छोड़ोगे? जैसे हम लोग सितंबर में आए हैं, सो फॉर एग्जांपल हम उनको कह देते हैं कि हम दिसंबर में वापस चले जाएंगे, that means ये दो तीन महीने का ट्रिप होगा। सो कौन सी डेट को वापस जाएंगे? सेकंड ऑफ दिसंबर को वापस चले जाएंगे। सो उसके बाद जो है आप लोग यहाँ पे U C I number provide करेंगे अगर तो आपके पास होगा। अगर तो जो लोग ऑलरेडी कनाडा में हैं या फिर वो स्टडी परमिट पे है, टेम्प्रेरी विजिटर वीज़े पे हैं या फिर किसी भी वीज़े पे हैं, सो उनका जब भी वो वीज़ा लगता है उस पे उनको U C I number मिलता ही है। अगर तो कोई बंदा इंडिया से अप्लाई कर रहा है सो उसके पास ये U C I number नहीं होगा because उसने अभी तक कनाडा की कोई भी फाइल जो है वो अपलोड नहीं की होगी या फिर अप्लाई की होगी। सो ये U C I number खाली उन्हीं के पास होता है जिन लोगों ने ऑलरेडी कनाडा की फाइल अप्लाई की हो एंड जो लोग इस समय कनाडा में हों। तो इसको फिलहाल हम छोड़ देंगे because ये ऑप्शनल है, भरना ना भरना आपके ऊपर है। फिर उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे हम लोग क्लिक करेंगे। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अभी आपसे पूछ रहा है कि कौन-कौन से Documents आपको चाहिए वो आप इसमें प्रोवाइड कर सकते हो। फिर उसके बाद information you need to enter, अब इसमें ये बोल रहा है कि कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों ने एंटर करनी है वो सारी आपको पहले ही बता रहा है। आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स ऐड करनी है, ट्रैवल डॉक्यूमेंट डिटेल्स, फिर उसके बाद फाइनेंसेस, कौन-कौन से आपके फाइनेंसेस हैं, education histories, criminality and security, medical background, family information. So ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको आगे प्रोवाइड करनी है। सो अब हम इसको कंटिन्यू टू अप्लाई पे कर देंगे। सो अब ये पूछ रहा है कि are you applying on behalf of someone else, कि क्या आप किसी और के लिए अप्लाई कर रहे हो या फिर आप खुद के लिए अप्लाई कर रहे हो। सो इसमें आप भरोगे कि no I am applying for myself. So save and continue कर देंगे। अब इसमें ये ट्रैवल Documents information आपसे पूछा सबसे पहले। So surname and last name, write your name exactly as appear on your passport. इसके अंदर आप लोगों ने वही नाम प्रॉपर एग्जैक्ट डालना है जो आपके पासपोर्ट पर है। सरनेम आपका हमेशा लास्ट नेम होता है, जैसे कि मेरा सौरभ कुमार है, सो मेरा जो सरनेम होता है वो कुमार है। सो मैं यहाँ पे जैसे कुमार डालूंगा एंड मेरा जो गिवन नेम है वो सौरभ है। सो ऐसे करके जो है वो आपका नाम आएगा। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है, select date of birth exactly as it appear on your passport. जो भी आपके पासपोर्ट पे डेट ऑफ बर्थ है वो आपने डालनी है। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग कोई भी एक डेट ऑफ बर्थ ले लेते हैं, अ, हम 2002 मंथ जून एंड फोर्थ, सो हम लोगों ने ये डेट ऑफ बर्थ ले ली। जेंडर फीमेल, फीमेल कौन अप्लाई कर रहा है इसको वो आप डालोगे। फिर उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू। उसके बाद ये पूछ रहा है कि टाइप ऑफ ट्रैवल Documents, कौन कौन से Documents पे आप ट्रैवल करोगे, what documents are you travelling with.
आप अपने पासपोर्ट के साथ ट्रैवल करोगे, अगर कोई और डॉक्यूमेंट है सो वो आप डाल सकते हो। What kind of passport, कौन से काइंड ऑफ पासपोर्ट है आपके पास, आपका regular, diplomatic, official, service, aliens passport. So हमारे पास जो रेगुलर पासपोर्ट है वही होगा, राइट। एंड उसके बाद ये पूछना है कि select the country code that matches the one on your passport. Country code आप सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे अगर आप इंडिया से अप्लाई कर रहे हो सो आप यहाँ पे इंडिया डालोगे। एंड दूसरा क्वेश्चन आ जाता है व्हाट्स द नेशनैलिटी और your passport. Nationality क्या होगी, सेम इंडिया होगी, सो इंडिया आ गया। व्हाट्स योर पासपोर्ट और ट्रैवल डॉक्यूमेंट नंबर, यहाँ पे अपने पासपोर्ट का ट्रैवल डॉक्यूमेंट नंबर आप डाल दोगे जो भी आपका होगा। फिर उसके बाद दोबारा से आपको कंफर्म करना है कि आपका जो डॉक्यूमेंट नंबर है वो सेम हो। यहाँ पे मुझे सेम डॉक्यूमेंट नंबर डालना पड़ेगा, सो सेम डॉक्यूमेंट नंबर डाल के अब यहाँ पे आपसे पूछेगा date of issue of passport और ट्रैवल Documents. पासपोर्ट आपका कब इशू हुआ था वो डाल दो, कौन से महीने में, कौन से ईयर्स में, सो वो आप डाल देने हैं। आपको अपनी पासपोर्ट की एक्सपायरी डेट डाल देनी है कि आपका एक्सपायरी पासपोर्ट कब हो रहा है। सो दिसंबर 2017, सो 20 ये डाल देते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ पे पूछना है are you a lawful permanent residence of United States? No, हम नहीं हैं। Have you held a Canadian visitor visa in the past ten years? क्या आपने कभी पहले Visitor Visa Apply किया था? अगर किया था तो येस, अगर नहीं किया तो no. Do you currently hold a valid US non immigrant visa? अगर आपके पास है तो येस, नहीं तो नहीं। Are you travelling to Canada by air? Yes of course. फिर उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे कर देना। सो ऐसे करके आपको फॉर्म्स भरे जाने हैं एंड यहाँ पे ऊपर आपको बताएगा कि कहाँ पे आप पहुँच गए। सो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको वन बाय वन भरनी है। अभी हम पर्सनल डिटेल्स भर रहे हैं, फिर हम एप्लीकेशन भरेंगे, फिर एक्टिविटीज़ भरेंगे, फिर security questions, medical history, family information, contact details, summary, documents and end पे आएगी हमारे Fees. ये सारी इन्फॉर्मेशन अभी हमने भरनी है। अभी इस समय हम लोग हैं पर्सनल डिटेल्स पे। सो, अब इसके बाद ये आपसे पूछ रहे हैं कंट्री और territory where you were born, कहाँ बॉर्न हुए थे। सो, हम इंडिया में बॉर्न हुए थे, सो हम इंडिया डालेंगे। सिटी और town where you were born, कहीं का भी लिख दो जहाँ पे आप बॉर्न हुए हो। फिर are you a citizen of more than one country, अगर हो तो येस, नहीं तो most of the time no ही आता लोगों का। Which country और territory are you a citizen of, कौन सी कंट्री के आप सिटीज़न हो। सो, आप इंडिया के ही सिटीज़न हो। अगर आपके पास ड्यूअल सिटीजन है सो आप वो डाल सकते हो, बट इंडियन जो है वो ड्यूअल सिटीजनशिप देती नहीं, सो आप इंडिया के ही हो। I am a citizen of this country since birth, yes. So ये बर्थ आपकी ऑलरेडी आ चुकी है, हमने जैसे ऊपर डाली थी बर्थ डिटेल्स, उससे फिर आप दोबारा सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे।
अब ये आपसे पूछ रहा है कि do you have a valid national identity document, क्या आपके पास कोई नेशनल आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट है, जैसे आपका आधार कार्ड हो सकता है, सो आप उसका नंबर वगैरह डाल सकते हो। फिलहाल आप नो भी करके इसको कंटिन्यू कर सकते हो, सेव एंड कंटिन्यू। अब ये पूछ रहा है कि have you used another name in the passport, no, save and continue. फिर उसके बाद सेलेक्ट अ कंट्री और टेरिटरी। अब आपको जो है वो कंट्री और territory of residence, what's your residence address. So अब आप जहाँ पर रहते हो वहाँ का आपको एड्रेस प्रोवाइड करना है। So this is the address where you live currently, जहाँ पे आप अभी रहते हो। So select a country of territory. इस समय आप इंडिया से अप्लाई करोगे तो आप इंडिया में होगे। सो इंडिया स्ट्रीट एड्रेस आप लोगों ने अपना डाल देना है, नंबर डाल के जो भी आप जहाँ भी आप रहते हो स्ट्रीट पे। फिर उसके बाद what is your mailing address at the same as your home address, yes. फिर इन सब चीज़ों के बाद यहाँ पे आपसे आएगा मेन चीज़, ये पूछेगा लिस्ट योर करंट कंट्री और territory of residence, then add all the other territory of residence where you live in the past five years for more than six months. So यहाँ पे जो है आपको लास्ट फाइव ईयर्स के आप जहाँ पे भी रहे हो वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना है। अगर आप एक से ज़्यादा कंट्रियों में रहे हो सो वो आपको प्रोवाइड करना है। अगर आप एक ही जगह पे रहे हो सो सिर्फ आपको वहीं पे लिख के उसको प्रोवाइड कर देना है। अब जैसे कि यहाँ पे हम ऐड करेंगे सेलेक्ट अ कंट्री और टेरिटरी, हम जैसे कि इंडिया में ही रहे हैं, so what is your status in your country of residence, मैं वहाँ का सिटीज़न हूँ, राइट। फिर फ्रॉम कब से लेके आप दो हज़ार सतारह से लेके वहाँ के सिटीज़न है, ये डेट डाल देंगे, कोई भी जो भी आपकी डेट होगी। This is where I live currently, है ना, और सेव कर देंगे। सो, ऐसे आप जहाँ पे भी रहे हो, जो भी कंट्री में रहे हो, कितना टाइम रहे हो, सो वो सारे आपको यहाँ पे भरने होते हैं पिछले पाँच सालों के अंदर। अगर आप पिछले पाँच सालों के अंदर एक ही जगह पे रहे हो तो सिर्फ एक ही एड्रेस भरना है। सो ये भरने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू कर देना। अब यहाँ पे ही आपसे बायोमेट्रिक्स के क्वेश्चन पूछेगा कि क्या आप लोगों ने बायोमेट्रिक्स ऑलरेडी दिए हैं, अगर दिए हैं तो यस, नहीं दिए तो no. So give your biometrics in the last ten years for a visit visa, study और वर्क परमिट। सो अगर आप पहली बार अप्लाई कर रहे हो सो आप लोगों ने बायोमेट्रिक्स नहीं दिए होंगे, सो हम लोग यहाँ पे नो क्लिक करेंगे। So you will be required to submit a biometrics after you pay the biometrics fee and submit your application. So application वगैरह सबमिट करने के ऊपर आपको साथ में बायोमेट्रिक्स की फ़ीस भी भरनी पड़ेगी। सो वो हम एंड में देखेंगे कि वो कितनी आती है। ये करने के बाद आप लोगों ने सेव एंड कंटिन्यू कर देना। अब जो है अब हम आ गए हैं एप्लीकेशन वाले सेक्शन में। सो, इसमें हम हमसे सबसे पहले ये पूछ रहा है कि हु इज़ इनवाइटिंग यू, आप लोगों को कौन इनवाइट कर रहा है, आपको उसकी इन्फॉर्मेशन इसके अंदर भरनी है। So write your inviter's name exactly as it appear on the ID. कौन से आपके जो इनवाइट कर रहा है उसकी आपको डिटेल्स बनी है, जैसे कुमार, जैसे आप ये नाम डाल दो, आप गिवन नेम डाल दो कि आपको ये जो बंदा है ये आपको भेज रहा है इनविटेशन। सो, यहाँ पे क्या रिलेशन है आपका उसके साथ, आपका फैमिली मेम्बर, आपका फ्रेंड है, कॉन्फ्रेंस का कोई बंदा या ऑर्गेनाइजेशन का कोई बंदा है, सो आपका फैमिली मेम्बर हम लेके चलते हैं।
सो, यहाँ पे सेलेक्ट अ कंट्री और टेरिटरी अब यहाँ पे कंट्री और टेरिटरी जहाँ पे वो बंदा रहता है। सो कनाडा ऑलरेडी सेलेक्टेड है because वो वहाँ रह रहा है। Start typing to find your address in the list. अब इसके अंदर जो है उस बंदे का हम लोगों ने एड्रेस प्रोवाइड कर देना। जैसे कि मैं ऐसे कोई भी एड्रेस मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे ये आपसे टेलीफोन नंबर वगैरह आपका पूछ रहा है, हम कोई भी नंबर डाल देंगे, राइट। इसके अंदर कोई भी आप ईमेल एड्रेस डाल दो, जी मेल कॉम आप लोगों ने डाल देना है। फिर किसी और ने अगर आपको इनवाइट किया सो आपको येस करना है, अगर नहीं किया तो नो कर देना है। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि how much money do you have for your stay in Canada. जब आप कनाडा आ रहे हो सो आप कितना पैसा लेके आ रहे हो। सो इसके अंदर आपको एक अमाउंट डालना है। जैसे कि मैं कनाडा है वो फाइव थाउजेंड डॉलर्स लेके आ रहा हूँ इन कनेडियन डॉलर। सो आपको कनेडियन डॉलर्स में मेंशन करना है। You must enter a number between zero to this. So dollar लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये एक अमाउंट डालना है कि आप इतना पैसा यहाँ पे लेके आ रहे हो। उसके बाद ये आपसे पूछ रहा है कि is someone else giving you money for your stay in Canada, कि क्या कोई और बंदा है जो आपके स्टे के लिए पे कर रहा है। अगर कर रहा है तो यस, नहीं कर रहा तो no. So when you give us proof of your financial document make sure to tell us who is providing the money if it's if it's not you. So अगर आपके जो है वो ट्रैवल का खर्चा कोई और भर रहा है सो आपको उसी के नाम के फाइनेंशियल Documents लगाने हैं, नहीं तो अगर आप खुद प्रोवाइड कर रहे हो सो आपको खुद के फाइनेंशियल Documents लगाने हैं। सो यहाँ पे जो है आप कह सकते हो कि आप खुद प्रोवाइड कर रहे हो। सो यहाँ पे आप नो कर दोगे कि someone else giving you money, so no, कि मैं खुद का खर्चा खुद उठा रहा हूँ। फिर आप सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ पे अभी आपको ले चला है एक्टिविटीज़ पर। सो यहाँ पे हम इसको भी भरेंगे, इसमें क्या क्या चीज़ें पूछता है ये। So have you ever studies at a post secondary education university college और vocation school? You don't need to have complete a degree और डिप्लोमा। सो क्या आप लोगों ने इनमें से कोई भी जो है वो ग्रेजुएशन की है? अगर की है तो यस आप कर सकते हैं, अगर नहीं की तो आप नो कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों ने कोई भी अपने कॉलेज या स्कूल से किया कुछ भी तो येस करके आपको उसके डिटेल्स भरनी है। उसके बाद जो है ये पूछता है कि did you serve in a military, क्या आप लोगों ने किसी भी चीज़ में से सर्व किया है? सो यहाँ पे आपको नो कर देना। फिर आपसे पूछता है कि give details of all your employment and activities since age of 18। So जो भी आप लोगों ने काम किया है इंडिया में रह के 18 साल के बाद, फिर चाहे वो एक महीने के लिए किया हो, एक साल के लिए, दो साल के लिए, सो वो आपको सारी डिटेल्स जो है यहाँ पे ऐड करके एंड आपको फिल आउट करनी है। जैसे कि हम लोग एक मैं आपको करके दिखा देता हूँ कि आप लोगों ने अगर 2021 से लेके इस मंथ से ऑन गोइंग अगर आपका कोई काम चल रहा है, सो वर्क क्या है वो आप डाल सकते हो कि गवर्नमेंट पोजीशन है, जॉब टाइटल आपकी कौन सी है ये है, कंपनी कौन सी है आपकी ये है, एंड कंट्री कौन सी है वो आपकी इंडिया होगी, right. Level of judiciary, so ये आप डाल सकते हैं। एंड उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ ब्रांच, कुछ भी जो भी आपकी होगी पोजीशन उसके अंदर आपकी कौन सी है वो आप फिल आउट कर लें।
कंट्री कौन सी है जिसके अंदर आप ये सारा काम कर रहे हैं, सो वो सेम आपकी फिर से इंडिया होगी। स्ट्रीट एड्रेस आपने डाल देना एंड सिटी एंड टाउन डाल देना। सो ये सारे चीज़ करके आप लोगों ने यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना ना, आपकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी। सो ऐसे आप लोगों ने वो सारी इन्फॉर्मेशन भरनी है जो भी आपके 18 साल के बाद से आपने काम किया है, एक एक करके। जब आप वो सारी इन्फॉर्मेशन भर दोगे फिर आपने यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक कर देना। फिर ये ट्रैवल हिस्ट्री में आपसे पूछा कि आप लोगों ने 18 साल की एज के बाद आप लोगों ने किसी और कंट्री को विजिट किया है अपनी खुद की कंट्री के अलावा। सो अगर किया है तो येस, येस करोगे तो फिर वो आपसे आपकी डिटेल्स मांगेगा कि कौन सी कंट्री को आपने विजिट किया है, कब किया है, कब वापस आए, सारी डिटेल्स। अगर नहीं किया, अगर आप पहली बार कनाडा आ रहे हो सो आप नो करोगे। सो नो करने के बाद आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करोगे। उसके बाद ये पूछना है कि have you ever stayed in Canada beyond the validity of your status. आप लोग कनाडा में कभी रहे हो एंड क्या कनाडा में रह के आप कभी आउट ऑफ स्टेटस हुए हो, या फिर ऐसी ऐसी चीज़ें आपसे पूछेगा, आपने नो कर देना। Have you ever been refused a visitor visa, क्या आप लोगों ने पहले कभी किसी कंट्री का Visitor Visa लगाया हो या कोई और वीज़ा लगाया हो एंड आपको रिफ्यूज़ल मिली हो, सो वो भी आपको मेंशन करना है। अगर रिफ्यूज़ल मिली है सो यहाँ डिटेल भरना है कि क्यों मिली, कौन सा वीज़ा लगाया था, क्या है। एंड अगर कुछ भी नहीं मिला एंड अगर पहली बार आप अप्लाई कर रहे हो कनाडा के लिए सो नो करके सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ पे ये हमें ले आया है सिक्योरिटी Questions के ऊपर। सो यहाँ पे सिक्योरिटी Questions आपको पूछना है। सो यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन ये आपसे पूछेगा, जैसे have you ever committed any crime, क्या आप लोगों ने कभी कोई क्राइम किया? नहीं। Have you ever been arrested for a criminal offence? No. Have you ever been charged for a criminal offence? No. Have you ever been convicted for a criminal offence? No. So हम लोगों ने ये किसी भी चीज़ पे हम लोग चार्ज नहीं है, सो हर किसी में हम नो करेंगे। अगर आप लोग किसी भी, अगर आपके कोई भी आप क्रिमिनल ऑफेंस में अगर आप इंक्लूड हो सो उसको आपको येस करके एंड फिर डिटेल्स प्रोवाइड करनी पड़ेंगी। जैसे अगर हम यहाँ पे येस करेंगे तो ये आपसे उसकी डिटेल पूछेगा कि बताओ कि आप क्यों अरेस्ट हुए थे या जो भी आपका कारण था। सो फिलहाल नो है, सो नो करके सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। फिर हम लोग आ जाते हैं मेडिकल बैकग्राउंड क्वेश्चनिंग पे। अब यहाँ पे Medical History के क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या आप कभी डायग्नाइज हुए हो ट्यूबरक्लोसिस को लेकर, सो नो कर देना कि आपके लास्ट फाइव ईयर्स में कोई भी क्लोज कॉन्ट्रैक्ट रहा है जिस बंदे को ट्यूबरक्लोसिस हो, सो आपके नो कर देना, सेव एंड कंटिन्यू कर देना। मेडिकल बैकग्राउंड के और भी क्वेश्चंस आएंगे। Are you currently receiving dialysis treatment? No. Have you had a drug और अल्कोहल एडिक्शन कॉजिंग? नो। सो अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी में फॉल करते हो या आपको कुछ भी है सो आप येस करके उसकी डिटेल प्रोवाइड करोगे। So have you had a mental health condition causing you by the threat to yourself और others hospital? No.
Have you ever been diagnosed with syphilis? No, and then save and continue. फिर ये आ गया फैमिली Information पे। यहाँ पे अब आपको फैमिली Information provide करनी है, जैसे what is your current marital status. So अगर आप मैरिड हो, डिवोर्स्ड हो, सिंगल हो, विडो हो, सो जो भी हो ये आपको प्रोवाइड करना है। सो यहाँ पे अगर आप लेके चलते कि हम सिंगल हैं तो सेव एंड कंटिन्यू करना है। Do you have any biological adoptive और स्टेपसन, क्या आप लोगों के पास कोई बच्चा है, फिर चाहे वो बायोलॉजिकल हो, अडॉप्टेड हो या फिर वो स्टेपसन हो। अगर नहीं है तो नहीं, अगर हाँ है तो येस करके and then provide the details. And इस पर क्लिक करेंगे कि I understand that I am not declaring any natural adopted और step children. Save and continue करेंगे इसको करके। फिर ये आपसे पूछ रहा है कि tell us about your parents. अब इसके अंदर आपको अपने पेरेंट्स के बारे में बताना है। If you were adopted provide the details about your legal parents. So अगर आप अडॉप्ट हो सो आपको अपने लीगल पेरेंट्स के बारे में बताना है, नहीं तो आपको अपने नॉर्मल पेरेंट्स के बारे में बताना है। I don't know who my parents are, अगर आप जानते ही नहीं कि आपके पेरेंट्स कौन है सो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर यहाँ इस पर ऐड करके आपको अपने पेरेंट्स की डिटेल प्रोवाइड करनी है। अब वो कौन कौन सी डिटेल है, जैसे सबसे पहले सर नेम आ जाएगा। अब सर नेम पे आप लोगों ने ये डाल देना है, गिवन नेम पे आप लोगों ने उनका गिवन, गिवन नेम डाल देना है। रिलेशनशिप क्या है, फादर है या मदर है, फादर हम डाल देते हैं। उनकी डेट ऑफ बर्थ क्या है फादर की, सो फादर की डेट ऑफ बर्थ हम लोग डाल देते हैं, जैसे कि 1966 मंथ डाल देते हैं कि जो भी आपकी फादर की डेट ऑफ बर्थ होगी वो डाल दो। And this parent is deceased, deceased means अगर उनकी डेथ वगैरह हो गई है सो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। कंट्री और टेरिटरी ऑफ बर्थ, कहाँ पे उनका बर्थ हुआ है, अगर वो इंडिया में ही जन्मे हैं तो इंडिया। प्रेजेंट ऑक्यूपेशन उनकी क्या है, कौन सी जॉब करते हैं वो प्रोवाइड करनी है आपको। Does this parents have same address, yes. So will this parents come with you to Canada, अगर आपके पेरेंट्स भी आपके साथ आएंगे सो आपको येस करना है, अगर वो नहीं आएंगे तो नो करना है। सो ये बहुत ही सोच समझ के इसको डिसीजन लेना। फिलहाल हम नो करेंगे एंड सेव करेंगे। तो ऐसे करके पूरी इन्फॉर्मेशन जो है वो लिखी आ जाएगी। फिर उसके बाद हम सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। फिर हम जाएंगे कॉन्टैक्ट्स Information पे। इसके अंदर ये पूछा है कि what is your native language और मदर टंग। सो अगर आप पंजाबी हो सो आप पंजाबी भरोगे, अगर आप हिंदू हो तो हिंदू। फिलहाल हम लोग पंजाबी लेकर चल। Can you communicate in English, yes. अगर आप इंग्लिश बोल सकते हो तो ठीक है, नहीं तो आप यहाँ पे बोथ या तो या तो आप नाइदर कर सकते हो कि आप कोई भी नहीं बोल सकते। So what language do you want us to use to contact you, कौन सी लैंग्वेज आपको यूज़ करना चाहते हो, सो इंग्लिश, अगर वो आपको कॉन्टैक्ट करे। Save and continue.
अब इसके अंदर ये पूछ रहा है कि ईमेल एड्रेस ऑफ एप्लीकेंट, जो इस एप्लीकेशन को भर रहा है उसका ईमेल एड्रेस एंड फिर कंफर्म ईमेल एड्रेस। तो ये दोनों क्लिक करके सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सो उस पर क्लिक करने के बाद अब ये आपसे अपना टेलीफोन नंबर वगैरह पूछेगा जो आपको ऐड करना है कि आप कहाँ के रेजिडेंस हो। सो आप रेजिडेंस अपना सेलुलर नंबर वगैरह डाल सकते हो। अगर आप कनाडा का है तो कनाडा का डाल दो, अदर है तो अदर का डाल दो। अब जैसे अदर का है सो डायल कोड क्या है, हम नाइन वन डाल देते हैं जो कि इंडिया का होता है। टेलीफोन नंबर आप लोगों ने डाल देना जो भी है, दस नंबर का three six seven eight nine ten, extension number डालना डाल दो, सेव कर दो। ऐसे करके जो है आपकी डिटेल सेव हो जाएगी। फिर आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। एंड अब हम समरी पे आ गए हैं। यहाँ पे ये आपको बता रहा है कि how to review and correct your answers. अब ये जो है ये आपको जब आप सारी इन्फॉर्मेशन भर देते हैं ये सारी, सो ये एंड में जो है वो आपको बताता है कि आप लोग एक एक इन्फॉर्मेशन को चेक कर सकते हो जो भी आपने भरी है कि आप लोगों ने कोई गलती ना की हो। अब इसके अंदर आप लोग कैसे चेक कर सकते हैं, आप लोग जो है इस पर क्लिक करके जो है वो सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे जो जो आपने आंसर्स दिए हैं वो सारे यहाँ पे लिखे हुए आ रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोगों ने यहाँ पे फाइनेंस की इन्फॉर्मेशन चेक करनी है, सो यहाँ पे हम लोगों ने ये देख दिया कि यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर हमने ये दिया था एंड इस क्वेश्चन का आंसर ये दिया था। एंड उसी चीज़ में जाके जैसे ट्रैवल हिस्ट्री में हम लोग देख रहे हैं कि हमने ये आंसर दिया है एंड अगर हम इसको एडिट करना चाहते हैं सो एडिट पे क्लिक करके हम लोग उसको चेंज भी कर सकते हैं। सो जब आप वो सारी इन्फॉर्मेशन भर जाते हैं सो समरी में आके आपको वो लास्ट ऑप्शन देता है, अगर आपको इन्फॉर्मेशन चेंज करना चाहते हो सो आप ईजिली कर सकते हो। ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि आप एंड में इसको अच्छे से देखें एंड आप लोग जो है इसको चेंज कर लें अगर कोई आपको गलती दिखती है। अगर कोई आपको गलती नहीं दिखती सो फिर सेव एंड कंटिन्यू भी आप लोग क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। सो, अब ये बता रहा है कि कौन कौन से Documents आप लोगों को प्रोवाइड करने हैं। अब यहाँ पे जो है यहाँ पे आपको अपने Documents फिल आउट करने होते हैं। जैसे यहाँ सबसे पहले ये मांग रहा है आपसे पासपोर्ट एंड ट्रैवल डॉक्यूमेंट, जिस भी आप पासपोर्ट पे ट्रैवल करोगे उसकी फाइल आपको ऐड करनी है। फंड्स के प्रूफ आप लोग ऐड करोगे, खुद के फंड्स दिखा रहे हो सो खुद, अगर आपको मम्मी पापा स्पॉन्सर कर रहे हैं सो वो, अगर आपको आपका ब्रदर सिस्टर कनाडा से स्पॉन्सर कर रहा है सो उसके फंड्स। उसके बाद ऑप्शनल Documents पे आप कंसर्न्ड पर्सनल इन्फॉर्मेशन भेज सकते हो, एम्प्लॉयमेंट लेटर, अपनी एडिशनल Documents, अगर आपको और कोई एडिशनल Documents अपलोड करने हैं तो वो भी कर सकते हो। इसके अंदर आपके इन्विटेशन लेटर वगैरह आ जाता है। सो, उसके बाद जब आप ये सारे Documents अप्लाई कर देते हो फिर आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको Fees का ऑप्शन आके मिल जाता है। अब इसके अंदर मैं कोई भी Documents अपलोड कर देता हूँ। अब इसके अंदर मैंने रैंडम्स कोई भी जो है वो Documents अपलोड कर दिए हैं। जब आप अपलोड कर देते हो तो ऐसे ग्रीन टिक आ जाते हैं, अपलोडेड अपलोडेड। सो यहाँ पे सारे अपलोडेड लिखे आ जाएंगे एंड ग्रीन टिक आ जाएंगे। उसके बाद जब आप अपलोड कर देते हो आपने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। सो ये आपको एंड के प्रोफाइल पे ले आएगा।
जिसके अंदर आप लोगों ने बताना है कि जो भी Documents आप लोगों ने प्रोवाइड किए हैं वो एकदम जेन्युइन है एंड सब कुछ ठीक है। एंड उसके बाद जो है आपको साइन करना होता है अंडरटेकिंग। साइन का मतलब होता है कि आप लोगों ने बस अपना last name and first name लिखना होता है एंड वही आपका साइन हो जाता है। सो यहाँ पे लास्ट नेम प्रोवाइड कर दो जो भी आप लोगों ने प्रोवाइड किया था, एंड उसके बाद फर्स्ट नेम प्रोवाइड कर दो जो भी आप लोगों ने अपनी प्रोफाइल फाइल में प्रोवाइड किया था, जैसे सौरभ कुमार। उसके बाद जो है आप लोग यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू कर सकते हो। अब एंड में जो है वो बिल्कुल जब आपकी ये सारी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाती है, शुरू से लेके हम लोगों ने जितनी भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है, फिर यहाँ पे ये आपको फ़ीस के लिए लेके आता है। अब यहाँ पे जो है वो Visitor Visa की फ़ीस आपको बताई हुई है कि सिर्फ सौ डॉलर है जो कि आपको भरनी होती है। सो अगर आप यही agent से अप्लाई कराओगे तो वो आपसे पाँच पाँच छः छः सौ डॉलर ले लेते हैं एंड एक्चुअली फ़ीस सिर्फ सौ डॉलर होती है Visitor Visa की अप्लाई करने की। फिर बायोमेट्रिक्स की फ़ीस आपकी एटी फाइव डॉलर्स है। अगर बायोमेट्रिक्स पहले है तो ये फ़ीस आपको नहीं लगेगी, नहीं है सो एटी फाइव डॉलर्स आपको पे करने होते हैं बायोमेट्रिक्स कराने के लिए। फिर टोटल अमाउंट आपका वन एटी फाइव डॉलर्स आ जाता है आपकी जो है वो Visitor Visa की अमाउंट। एंड ये जो अमाउंट है फिर आपको पे करनी होती है, आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होता है। सो ये जो है आपको आपके कार्ड वाले सेक्शन पे ले आएगा। सो ये होता है कार्ड वाला सेक्शन। इसके अंदर आपको अपनी डिटेल्स भरनी होती है। डिटेल्स भरने के बाद आप चेकआउट कर दो एंड आपकी जो वो फाइल है वो सबमिट हो जाएगी।
गाइस I hope आज की इस video में आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे एंड आपको पता चल गया होगा कि आप लोग जो है वो Visitor Visa को खुद अप्लाई कैसे कर सकते हैं। स्टिल अगर मन में कोई भी डाउट है सो कमेंट में लिख सकते हैं, या फिर यहाँ राइट साइड पे ऊपर मैंने अपने इंस्टाग्राम की आईडी मेंशन की है, वहाँ पे जाके मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं एंड आपको आपका जवाब मिल जाएगा अगर आप कोई भी डाउट है आपके मन में। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में और भी ऐसी वीडियोस के साथ। Till then good bye, take care.